सत्या भाई क्या है बाहर चलोगी काई को अरे चलो ना कह देंगे इन लोगों से कि हम देव बाबा को घुमाने ले जा रहे हैं एक तो खुद इदर छुपके बढ़े लाए अगर बाहर निकलेगा तो पॉलिस पकड़ने ही लेगी क्या अरे नहीं पकड़ेगी काई हम मुझ राक के चलेंगे काहे से कि हमें तुमसे कच्छू जरूरी बात करनी है जो बोलने का है वो इदर बोल बोल दें हमसे साधी करोगी जरावी नहीं काहे काहे नहीं करोगी हमका इतने बुरे आदमी है नहीं यानि कि तुम बुरा नहीं है लेकिन क्या है मैं तुमारे साथ साथ करके खुश नहीं रहेगी काहे काहे नहीं खुश रहोगी देखो एक तो तुम इदर लोगों के घर में छुप-छुप के जिन्दगी निकालता है वाइसा मेरे को नहीं जमेगा बाबा सोरी ठीक है सत्या भाई सत्या भाई तु किसी जोतिष के पास जा जब भी कोई तेरे को शारी के वास्ते पुछता है एक तो काला पिला लीला रहता है नहीं तो इस तो चोर उचक्का रहता है लगता है मैं कवारिश भरेगी एक दिन यह लड़के किते रह गए माजी वो अंदर के कमरे में बैठके बुसर पुसर कर रहे हैं तुम तो यही सब सुनती रहती हो है ना सत्या भाई हम लोग पुलिस के पास जा रहे हैं अपने आपको उनके हवाले कर आखें दिमाग ठीकाने आ ही गया तजा खतम होते ही ना हम लोग फिर से अच्छी जिंदगी गुजारेंगे यह तो बहुत अच्छी बात है अब आप लोगों को छुपना नहीं पड़ेगा चलो माजी जिंदारे पुतर जिंदारे पहले गालिया मिली जब आशल रवादोद मिल गया मंप्शा देवाबा हम जा रहे हैं कभी पिस्तोल को चिंदगी में हाथ ने ले रहा बहुत गंढी चीज होता है मुझे तो पता है अच्छा हुआ तुम्हे भी पता चल गया मुझ्छड अंकल सुनिए अगली बार छुपने नहीं चाय पीने जरूर आना जरूर आएंगे जरूर आएंगे चलो भाई आच्छे ना अच्छे बच्छे थे और खासकर वो राजू तुम्हारा इमोशनल होना मुझसे देखा नहीं जाता अभी मेरे साथ शादी कौन करेगा सत्यावाई जब सामने था तो भाव खाती थी और अब पच्छता आ रही हो लगता है तुम्हारे लिए लड़का अब मुझे ही दूना होगा झाल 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